क्वेश्चन करवाऊंगा इजी। इजी क्वेश्चन ये है कि तेरे पास एम एन प्लस टू है, गिविंग के एम एन है जिसका डाटा जो है वो वन पॉइंट जीरो वोल्ट है, ठीक है ना। एक जो डाटा है वो तेरे पास है एम एन पॉजिटिव है, इसको मैंने ना सिंपल करवाया, चल ठीक है ना। एम एन पॉजिटिव है, एम एन है जिसका डाटा जो है वो तेरे पास माइनस के जीरो पॉइंट फोर वोल्ट है, ठीक है रे, ठीक है ना। सिंपल मैंने, मैंने कोई ऐसे रैंडम डाटा उठाया है और मैंने तुझसे पूछ लिया ई नॉट सेल निकाल के दे दे मुझे, किसका, मुझे तू निकाल के दे दे एम एन टू पॉजिटिव से एम एन पॉजिटिव का क्या होगा, ठीक है ना। ये सवाल आया पेपर में। अब तुझे क्या करना है, सिंपल सी बात, तूने पहचान तो तुझे यहीं से लेना चाहिए यार। अगर देख सबसे बड़ी पहचान तो यही है, अगर सेम तुझे एक ही प्रकार का डाटा गिवन है तो इसका मतलब सवाल है हाफ सेल का, और अगर सवाल है हाफ सेल का तो यहां पे देख, यहां पे देख सिंपल मैंने फॉर्मूला क्या होता है, ई नॉट किसका निकालना है तुझे, एम एन टू पॉजिटिव से एम एन। इसका मतलब एन जो था वो क्या था, नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन था, कितने इलेक्ट्रॉन जा रहे हैं, चेंज हो रहे हैं जब बदल रहा है। यहां पे एन की वैल्यू कितनी है भैया, एम एन से एम एन पॉजिटिव जाने में एक है। फॉर्मूला तेरे पास क्या था, N one divide by E naught one plus के N two E naught two divide by N, यही तो था। सिंपल एन तुझे पता है कितना है, वन है, ठीक है जी। ई वन नॉट तुझे पता है कितना है, कितना है भैया, वन पॉइंट जीरो सिक्स वोल्ट है। ये तेरे पास कितना है, ये ई नॉट टू है। इसमें एन एन वन इसमें कितना है, दो है, और इसमें कितना है, ये तुम्हें अब यहां पे जो तुम दिक्कत करोगे वो यही करोगे, यहां तक पूरा सवाल ले आओगे और ऐसे पॉइंट पे आके तुम क्या कर दोगे, गलती कर दोगे। इसी, इसी दिन का मुझे रोना था, इसी दिन के लिए मैंने तुम्हें बताया था। सिंपल कोई भी सवाल आए ना इलेक्ट्रोकेमिस्ट्री का, कोई भी सवाल आए, सिंपल वाले रिएक्शन को लिख ले। क्या करेगा तू, सिंपल एम एन टू पॉजिटिव था, दो इलेक्ट्रॉन दिए उसको, एम एन में गया। उधर क्या है, एम एन पॉजिटिव था, एक इलेक्ट्रॉन खाएगा, ये भी एम एन में गया। पूछा क्या है, यहां पे देख ले, पूछा क्या है, एम एन टू पॉजिटिव है, दो इलेक्ट्रॉन खाएगा, क्या बनाएगा, एम एन बनाएगा। ए, ए, क्या पूछा, एम एन पॉजिटिव, सॉरी, एक इलेक्ट्रॉन खाएगा, एक इलेक्ट्रॉन खाएगा रे, एक इलेक्ट्रॉन खाएगा, एम एन पॉजिटिव में गया। ये क्या है तेरे पास, ओवरऑल सेल रिएक्शन। क्या है बच्चा, ओवरऑल सेल रिएक्शन निकाल ले बस। तुझे क्या करना है, इसको उल्टा करना है भैया। उल्टा करेगा ये क्या हो जाएगा, एम एन है, एम एन पॉजिटिव में जाएगा, एक इलेक्ट्रॉन खाएगा।
और जब तू इसको सॉल्व करेगा तो यहां से आसानी से ये एम एन जो पॉजिटिव है, ये एम एन जो है ये इस एम एन से कट जाएगा। यहां पे तेरे पास सिंपल क्या बन जाएगी, ये रिएक्शन जो है अब तेरे पास बड़े आसानी से रिएक्शन जो होगी ये निकल के आ जाएगी। बात समझ में आ रही है? और सिंपल अब तुझे डाटा इंटरप्रिएट करना है तो उस केस में वैल्यू कितनी थी, 1.06 वोल्ट है। यहां पे भी थी तो माइनस की इसके लिए, लेकिन अब रिएक्शन तूने रिवर्स कर दी तो अब वो वैल्यू जो है वो क्या बन जाएगी, 0.4 वोल्ट हो गई, ठीक है ना। और सिंपल अब तुझे डाटा को इंटरप्रिएट करना सिखा दिया था मैंने, तो ई नॉट तेरे पास क्या आ जाएगा बच्चा, उसके केस में इलेक्ट्रॉन कितने हैं, दो हैं। देख भाई यहाँ पे इलेक्ट्रॉन कितने हैं, दो हैं, दो गुना के 1.06 जमा यहाँ पे कितने इलेक्ट्रॉन है रे, एक है, डाटा कितना है 0.4 है, ठीक है, और ओवरऑल इलेक्ट्रॉन कितने हैं, वन है। और इसको जब भी तू कैलकुलेट करेगा तेरे पास क्या निकल के आ जाएगा, ई नॉट निकल के आ जाएगा, किसका, एम एन टू पॉजिटिव से एम एन पॉजिटिव का। बोलो बात समझ में आई या नहीं आई? सिंपल मैंने पूरे लेक्चर में कुछ नहीं सिखाया तुझे आज, सिलेक्शन ऑफ इलेक्ट्रोड करने सिखाए, उस सिलेक्शन ऑफ इलेक्ट्रोड को करके कैलकुलेशन ऑफ ई नॉट और उसकी एप्लीकेशन सिखाई, सेल रिप्रेजेंटेशन सिखाया, और फुल सेल और हाफ सेल में डिफरेंशिएट अंतर करना सिखाया, और उनके कुछ क्वेश्चंस मैंने आपको करवाए।